Hello Everyone! Welcome to HKM Tech World तो इस वीडियो में हम लोग एक बहुत इंट्रिस्टिंग चीज के बारे में जानेंगे हम लोग जानेंगे कि एक container का lifetime क्या होता है मतलब कब एक container कब तक चलता है और वो कब container exit हो जाता है मतलब कब container बंद हो जाता है हम लोग पूरा में इस वीडियो में रिटेल वे में जानेंगे तो चले शुरू करते हैं अगर मैं एक कंटेनर लॉंच करूं मैं अगर एक कंटेनर में लॉंच करता हूं अप लोग चीज दिखाना अभी अभी आप देखेंगा यहां पर कोई कंटेनर है नहीं मेरा मैं एक कं सोघ् gauche कर लेता हूं कोड़िए को सीच कनटेनर लॉंच करता हूं हैं तो कोई कनटेनर लॉंच होने के बाद क्या होता है तो स्कों बैक्डाउंड में चलने देता हूं मैं ने 30 बता है कि आप लोग वह कोैं देधा किंद्र को बैक्रण वहां नोटिस किजिए गा बिन बैस यह मतलब क्या है यह अभी मैं आप लोगों कुनटैनर करता हूं ठीक है एक और कंटेनर मैं लांच करता हूं और उस कंटेनर खोवी मैं सेंट्रीवच से ही लॉंच करता हूं और मैं यहां पर date लिखता हूँ, date, तो यह देखिए, यह date इसका क्या मतलब है, पता चलेगा आप लोगों, फिर अभी आप देखिएगा, तो यहां पर यहां पर बंद हो चुका है, क्यों हो है, मैं अभी आप बताता हूँ, यहां पर अगर आप dropless ps-a लिखेगा, तो यहां execute ना हो जाए, मतलब आप अगर कोई container launch किजेगा, तो कोई भी container जब launch होता है, एक command चलाता है, मतलब कोई भी command चलाता है, और यह जो container हम लोग ने सबसे पहले launch किया था, उसमें कोई हम लोग ने command pass नहीं किया था, हम लोग यहां पर आप देखेगा, हम लोग ने कोई command pass नहीं किया था, तो उसने क्या किया, by default slash bass command चलाया, bass, bass cell, एक समझे, bass command चलाया, और ऐसा समझे, यह जो हाँ पर आप command लिख रहे हैं, वो एक तरह से समझे, bass cell है, यह समझे, पुरा bass cell है एक तरह से, तो यहां पर आप command लिखे, यही command उस container में by default चलाया, तो all command, यह slash bin bass, तो यह command चलाया, तो यह command क्या होता है, infinite command होता है, मतलब, ऐसा समझे, आप यहां पर कोई, अभी आप मैं Docker host में हो, ठीक है, आप यहां पर कोई date command चलाया, date command के बाद क्या हो, फिर से एक bass cell एक तरह समझे, फिर से यह जो blink कर रहा है, एक तरह से, एक तरह समझे, यह ऐसा cursor type का, तो यही फिर से आजाता है, मतलब, एक तरह समझे, loop चल रहा है, आप कोई भी command चलाये, कोई command चलाये, इसके बाद फिर से यह pop-up हो जाएगा, उसी तरह, यह जो bin bass चल रहा है, by default, तो यह loop चला रहा है, तो मैं अगर मान लीजिए, यह loop चला रहा है, तो command कभी खतम ही नहीं होगा, इसलिए यह command को आपको खुद बंद करना पड़ेगा, खुद exit करना पड़ेगा, तभी यह command खतम होता है, तो इसलिए, जैसे यहाँ पर मैं आप लोग को दिखा हूँ, जैसे कि मैं वो container अभी docker ps कीजिएगा, तो यह container अभी चल रहा है, मैं इस container के अंदर जाता हूँ, docker attach, attach command से हम लोग कोई running container के अंदर जाते हैं, यह container का ID है, इसको मैं यहाँ पेश्ट करता हूँ, मैं इस container से हूँ, यहाँ पर यह जो bass cell चल रहा है, आप कोई भी command चलाईए, को यह bass cell कोई भी command को हम लोग forcefully कैसे exit करते है, control c हम लोग exit command से क्या करते हैं, यह cell को exit कर देता है, तो यह क्या होता, यह exit कर दिये, exit करने के बाद क्या हूँ, bass cell का काम खतम होगे, यह command बीच में बंद हो गया, यह command जैसे बंद हुआ, यह command बंद हुआ, और आप देखिएगा एक तरह से पीछे docker container भी बंद हो जाएगा, मतलब simple सा बात है, एक simple सा logic है, docker container तभी तर चलेगा, जब तक यह command चलेगा, यह command का काम खतम होगा, docker container अपने आप बंद हो जाएगा, मैं आप लोग को एक और चीज दिखाता हूँ, इसी में आप लोग को एक और दिखाता आप दोचरीव जैसे आप docker run, docker run minus ID, और उसके बाद कोई भी इमेज, और कमांड, जैसे यह command चला, फहले container launch हुआ, यह container यह command चलाया, कमांड चलाने के बाद container बंद हो गया, मतलब समझ मेи इगजए हो गया, यह cal command चलाया, एक cal command चलते ही यह container तो यही काम है, ऐसे ही काम होता है, मतलब यही lifetime एक container का, मतलब एक container तभी तक चलेगा, जब तक उसका, जब तक वो command चलेगा, तो by default normal, जब पोई हम लोग command पास नहीं करते हैं, तो उस case में क्या होता है, यह bin bass चलाता है, और bin bass का by default logic क्या है, वो loop चलाता है, एक तरह से, आप अगर आप लोग अपना कोई system का cell command देखना चाहते हों, कौन सा आपके, मतलब cell आप use कर रहे हैं, तो एक by default environment variable होता है, यह bin bass, देखें, यह bin bass, यह cell का नाम क्या है, bin bass, और यह bin bass, जब चलता है, तो यह infinite चलता है, तो infinite चलता है, यही देखें, bin bass यही चला रहा है, यह infinite चल रहा है, और इसको बंद करने के लिए exit command हम लोग करते हैं, तो बंद हो जाता है, जैसे वो बंद कीजेगा, आपका container भी बंद हो जाएगा, तो इससे हम लोग क्या समझेए, container का lifetime तभी तक होता है, जब तक कोई command चलाता है, और हमेशा है याद रखे, container जब भी launch होगा, तो कोई न कोई command चलाएगा, आप अगर कोई command पास नहीं कीजेगा, तो वो by default दे लेगा क्या, बंद हैस, यही था container का पूरा life cycle, lifetime पूरा कब तक container जिंदा रहेगा, ऐसा समझे, तो इस वीडियो के लिए इतना ही, और चैनल को सब्सक्राइब करने, डॉकर के related interesting वीडियो समय आने वाला हूं, और बहुत वीडियो डाल के दिया हूं, अपने उसको देख भी लीजे, और बहुत सारे आने वाले हैं, और भी अब को तरह तरह की वनेटी सेंसीवल, सब एडवांस टेवल के वीडियो आएंगे, चैनल को सब्सक्राइब करनें, जितना से जितने उससे के सेट ले लाले वे वेर जितने